तीन दिन सिर्फ दो ग्राम चूर्ण गर्म पानी के साथ रात को सोते समय और पूरी जिंदगी आपको शुगर की बीमारी, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग और दिल से जुड़ी बीमारियां नहीं होंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे नुस्खे को बनाने की विधि और बनाकर दिखाएंगे जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर की हर बीमारी से बचे रह सकते हैं। दोस्तों, आपने इस नुस्खे का सेवन सिर्फ तीन दिन करना है, एक महीने के अंदर, और यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके पूरे शरीर की सफाई हो जाएगी और आपको कभी भी इस शुगर की बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा और ना ही आपको कभी बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की परेशानी होगी, ना आपके हार्ट में कभी ब्लॉकेज होगी। और दोस्तों, यदि कोई ब्लॉकेज है तो वो भी खुल जाएगी और ना ही आपको कभी heart attack आएगा और आपके पेट से जुड़े रोग भी बिल्कुल सही हो जाएंगे। और दोस्तों, आपके शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति भी बढ़ जाएगी, क्योंकि आज की इस वीडियो में जो नुस्खा हम आपको बताने वाले हैं वो आपके पूरे शरीर की गंदगी को बाहर निकाल देगा। यहाँ तक कि आंतों और पेट की सफाई के साथ-साथ लीवर और किडनी की भी सफाई कर देगा और आपको इन सभी तरह के रोगों से बचा देगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि इस नुस्खे के लिए सामग्री क्या-क्या है। पहली सामग्री आपने जो लेनी है वो लेनी है दोस्तों kala dana. काले दाने को कृष्ण बीज के नाम से भी जानते हैं, जैसे कि ये आप इस वीडियो में देख रहे हैं। ये लेना है आपको 30 ग्राम। दूसरी सामग्री है सनाई, वो भी लेनी है आपको 30 ग्राम। और तीसरी सामग्री आपने इसमें लेनी है काला नमक। काला नमक लेना है आपने 10 ग्राम। अब जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधि। दोस्तों, आपने काले दानों को अच्छी तरह से ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेना है, महीन पाउडर, और इसको छान लेना है। दूसरी तरफ आपने सनाई का भी सेम आपने पाउडर बनाना है और इसको छान लेना है। और अब इन तीनों को लेकर आपस में अच्छी तरह से मिला लेना है। और दोस्तों, ये है आपका नुस्खा, आपके पूरे शरीर की सफाई करने वाला। दोस्तों, यह चूर्ण कब्ज को मिटा देगा, एसिडिटी को खत्म कर देगा, पेट के सभी रोगों का इलाज है। यह चूर्ण यकृत, प्लीहा, सूल और गर्भाशय के रोगों में भी दिया जाता है। और दोस्तों, इनके अलावा भी यह चूर्ण उन सभी को भी दे सकते हैं जिनको अपने पेट की सफाई करने की जरूरत होती है, या जिस भी रोग में पहले पेट की सफाई करनी होती है उसमें भी इस चूर्ण को दे सकते हैं। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जब भी आप इस चूर्ण को लेंगे तो ये चूर्ण को पहली बार आपने कम मात्रा में ही लेना है, यानी कि आपने इसका 2 ग्राम से ही शुरू करना है और आप धीरे-धीरे इसकी मात्रा को बढ़ा सकते हैं, 5 ग्राम तक ले सकते हैं, क्योंकि यह आपके पेट के सारे मल को बाहर निकाल देगा। और दोस्तों, इसको लेने से आपको पतला दस्त भी नहीं आएगा, बंधे हुए दस्त के रूप में आपका पूरा शरीर साफ हो जाएगा। और दोस्तों, इसके सेवन की मात्रा दो ग्राम से लेकर पांच ग्राम तक है। और आपने तीन दिन रात को सोते समय इस चूर्ण को हल्के गुनगुने पानी के साथ लेना है और आप सुबह देखेंगे एक या दो दस्त से ही आपके पूरा शरीर साफ हो जाएगा। पहले से आप थोड़ी मात्रा में सेवन करें और उसके बाद इसकी मात्रा बढ़ा दें, क्योंकि आप इसे पहले अगर ज्यादा मात्रा में लेंगे तब आपको दस्त लग सकते हैं। इस दवा को खाने से पहली बार आपके पेट में हल्का सा दर्द हो सकता है, क्योंकि यह चूर्ण आंतों में जमा हुआ मल को खुरचता है और ऐसी दशा में थोड़ी सी सौंफ मुंह में रखकर आप चूस सकते हैं, उससे आपको आराम मिलेगा। और दोस्तों, यदि आप इस चूर्ण का प्रयोग करके अपने शरीर की पूर्ण सफाई कर देंगे, liver ki safai, kidney ki safai, पूरे शरीर की सफाई, aanto ki safai, पेट की पूरी तरह से सफाई, तब आपको पूरी जिंदगी इस शुगर रोग का, कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने का, हार्ट की बीमारियों का और इन पेट के रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा। और दोस्तों, सिर्फ दो ग्राम आपको लेना है। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना दें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।